नमस्कार, मैं दीपाली, आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ। देखते हैं आज का दिन यानी कि 2 अप्रैल 2024 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। मेष राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए अपॉर्चुनिटीज से भरा हो सकता है। अवसर आपके सामने आ सकते हैं। एक्सप्लोर कैसे करने हैं, बेस्ट ऑप्शन कैसे निकालना है, वो आज के दिन आपके ऊपर निर्भर हो सकता है। साथ ही साथ आज के दिन पारिवारिक स्थिरता बनी रहेगी। परिवार के साथ बिताया गया समय आपको रेजुमिनेट करके जाएगा। आज के दिन आपके किए हुए चुनाव, चाहे आपके पर्सनल लाइफ के हों, आपके सोशल लाइफ के हों, आपके प्रोफेशनल लाइफ के हों, आपके बिजनेस लाइफ के हों, आपके आगे आने वाले फ्यूचर को दर्शाते हुए जाएंगे। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। वृषभ राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए कहीं ना कहीं से टायरिंग और टैक्सिंग हो सकता है, खासतौर से सेकेंड हाफ के दौरान। स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा सचेत रहने की ज़रूरत है। साथ ही साथ आज के दिन अपने मन को शांत करने की आपको कोशिश करनी चाहिए। अगर आपको लगता है कि बिना किसी कारण के या अकारण या किसी व्यक्ति विशेष को या किसी अवस्था को लेकर अगर आप काफ़ी दिनों से परेशान चल रहे हैं, तो आज ही का दिन है जहां पर आप अपनी सिचुएशन को किसी के साथ साझा कर सकते हैं या किसी व्यक्ति विशेष के साथ अपने जीवन में चल रही करंट प्रॉब्लम को शेयर कर सकते हैं। बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। आपके लिए परिवार में कोई गेट टुगेदर हो सकती है, कोई रेजुविनेटेड, कोई एक सिचुएशन अच्छी सी एक एनर्जाइज परिस्थिति आपके सामने आ सकती है जो अपने आप में पॉजिटिविटी लिए हो, वो इस तरह की अच्छी ऊर्जा आज आपके सामने आ सकती है in the form of some information, in the form of some get together, in the form of some kind of कोई भी ऐसा अवसर आपके सामने आ सकता है जो आपको और ज़्यादा प्रभावशाली या कॉन्फिडेंट महसूस करा सकता है। आज के दिन आपको उसे एक्सप्लोर करने की ज़रूरत है। साथ ही साथ आज के दिन कार्य क्षेत्र में आपका पराक्रम या आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी इंटैक्ट रहेगा। उच्च अधिकारियों से भी आज के दिन आपको आश्वासन या आज के दिन पॉजिटिविटी या कुछ ना कुछ शुभ संकेत आगे की आपके ग्रोथ पैटर्न को लेकर देख सकता है या मिल सकता है। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। आपकी सिचुएशंस बिल्कुल नॉर्मल रहेगी कर्क राशि वालों, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। मन आपका शांत रहेगा, पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करिए। जिस तरह से जैसे आप चला रहे चीज़ों को चलाते रहे। मन को शांत रखने के साथ साथ आज के दिन आप अपने ऊपर भी काम कर सकते हैं। भरपूर आपको आज के दिन सेकंड हाफ के दौरान टाइम मिलेगा जहां पर आप अपनी ऊपर ध्यान करके अपनी चीज़ों को और मजबूत कर सकते हैं। साथ ही साथ लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव अब आपके लिए एक अवसर लेकर आएगा जहां पर आप टूटे हुए रिश्तों को बना सकते हैं या पॉजिटिविटीज के साथ उन सभी को एक साथ परिवार में मिला सकते हैं। कार्यक्षेत्र में आपको आज के दिन थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है। बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। पॉजिटिविटी सिंह राशि वालों आपके लिए बनी हुई है। आपके लिए कार्यक्षेत्र हाउएवर सेकंड हाफ के दौरान थोड़ा सा टायरिंग और टैक्सिंग रह सकता है। एग्जॉस्टिव भी फील कर सकते हैं। स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहने की जरूरत है। खान पान पे नियंत्रण रखिए। साथ ही साथ आज के दिन आप अभी उन सभी उन सभी अवस्थाओं पे, सिचुएशंस पे काबू पा पाएंगे जो काफी समय से, लंबे समय से आप प्रयासरत थे और आपके सबकॉन्शियस माइंड में कुछ सारी चीजें थी और आप सामने लेकर नहीं आ पा रहे थे, लेकिन अब आपको भरपूर अवसर मिलेंगे जहां पर आप काम करें और आगे बढ़ें।
जिससे कि आप अपनी सिचुएशंस को पॉजिटिव बना पाएँ। साथ साथ ही साथ आज के दिन परिवार के के साथ समय समय बिताएंगे तो आपके लिए पॉजिटिविटी और इंडिकेटिव रहेगी। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। सामान्यतः रहेगी आपके लिए सिचुएशंस कन्या राशि वालों कुछ खास उतार चढ़ाव चीज़ों में देखने को नहीं मिलेगा। जिस तरह से आप आत्म प्रेरित होकर आत्मबल का सहारा लेकर आगे बढ़ रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा काबिल तारीफ है। परिवार के लिए आपने जिस निष्ठा के साथ अपने कर्तव्य की पूर्ति करी है वो काफ़ी ज़्यादा रिस्पेक्टेबल है। साथ ही साथ सामाजिक स्तर या सामाजिक जो आपकी प्रतिष्ठा है उसमें भी आज के दिन इजाफा होते हुए आप देखेंगे। कुल मिला के कलेक्टिवली आपके लिए आज के दिन अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती हैं। पराक्रम में वृद्धि, मान सम्मान भी आपको कार्य क्षेत्र में मिल सकता है। पारिवारिक स्थिरता तो आपकी ऑलरेडी बनी हुई है। साथ ही साथ आज के दिन अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट प्लान्स में भी सोचने की सोच रहे हैं, करने की सोच रहे हैं, तो आपके लिए पॉजिटिविटी आ सकती है। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। आपके लिए पॉजिटिविटी तुला राशि वालों बनी हुई है। साथ ही साथ आज के दिन आप किसी ठोस निर्णय पे पहुंच सकते हैं, उस एलिमेंट पे या उस पॉइंट पे या उस सिचुएशन पे या उस अवस्था पे जो इतने दिनों से आपको परेशान कर रही थी और आप उसके निष्कर्ष पर नहीं आ पा रहे थे। आज के दिन आपके जीवन में चल रही किसी भी एक समस्या जो आपको काफ़ी लंबे समय से परेशान कर रही थी, आप उस पर कुछ निष्कर्ष निकाल सकते हैं या उस पर काम कर सकते हैं। साथ ही साथ आज के दिन आप अपने लाइफस्टाइल को भी इम्प्रूव कर सकते हैं, अपने लिए पॉजिटिविटी भी इंडिकेट कर सकते हैं। आज के दिन अगर आप चाहते हैं मल्टीपल इनकम रिसोर्सेज पे काम करना तो वो परिस्थितियां भी आपके सामने आ जाएंगी। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। आपके लिए सिचुएशंस पॉजिटिव रहेंगी। साथ ही साथ आज के दिन अपने विचारों को प्रबलतम शिखर पर अगर आपको लेके जाना है तो आज के दिन आपको अपने ऊपर ध्यान देने की ज़रूरत है। थोड़ा सा आत्मचिंतन करिए, रिव्यू करिए, कहीं ना कहीं आपको अपनी गलती ज़रूर दिखाई देगी और उस पर आप काम करेंगे तो आगे आने वाले परिस्थिति या समय को भी आप अपने कंट्रोल में ला सकते हैं। साथ ही साथ आज के दिन अगर आप कोई लंबे समय के लिए प्रोफेशनली कोई प्लानिंग करना चाहते हैं, यानी कि नौकरी चेंज करके स्टेबिलिटी लेना चाहते हैं ढाई तीन साल की या उससे ज़्यादा, या बिजनेस में कोई नई प्रोडक्ट लाइन ऐड करना चाहते हैं, एक्सपेंशन करना चाहते हैं, तो आज का दिन महत्वपूर्ण माना जा सकता है। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। आपके लिए सब तरफ से एनर्जी बनी हुई है, सारी चीज़ें आपके लिए सुचारू ढंग से चल रही है, पॉजिटिव एनर्जी आपके चारों तरफ है, कॉन्फिडेंस लेवल भी आपका इंटैक्ट है। लेकिन किस तरह से आज के दिन आपको उन सभी ऑप्शंस को या सिचुएशंस को आपकी पॉजिटिविटी की तरफ ढालना है या कैसे आप उन सभी चीज़ों में से अपने लिए सबसे अच्छी परिस्थिति को निकाल सकते हैं, यह आपके ऊपर निर्भर करता है। अपने मन को शांत रखिए, पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करिए, परिवार के साथ समय बिताइए। आज के दिन आपके मेंटोर के थ्रू आपको कोई महत्वपूर्ण राय, सूचना, दिशा या संकेत मिल सकता है। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। मकर राशि वालों, पॉजिटिविटी बनी हुई है, आपके लिए भी कुछ खास टेंशन का विषय आज के दिन नहीं है। पारिवारिक स्थिरता बनी हुई है, भाई बहन से सपोर्ट आपको मिलता रहेगा। अपने आप को और आपको सबल बनाना है, कॉन्फिडेंस लेवल को इंटैक्ट रखिए, आगे बढ़ते चलिए, सब तरफ से आपको कुछ ना कुछ गुड न्यूज़ देखने को मिलेगी। अगर बिजनेस स्टार्ट करने की सोच रहे हैं या इन्फ्यूज़ करना चाहते हैं more positivity and energy into a dead business, तो आज का दिन आपका महत्वपूर्ण माना जा सकता है। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। आपके लिए परिस्थितियां कुंभ राशि वालों आज के लिए अनुकूल रहेंगी और कुछ नया करना चाहते हैं अपने जीवन में तो आज का दिन महत्वपूर्ण माना जा सकता है या सर्वोपरि माना जा सकता है। स्ट्रैटेजीज को चेंज करना हो, आज के दिन कुछ नया काम अपने जीवन में आपको लाना हो, किसी परीक्षा की पढ़ाई शुरू करनी हो, कुछ नया प्रोजेक्ट आपको असाइन हुआ हो उस पर आपको रिसर्च करनी हो, बिजनेस में व्यापार में कुछ नई पॉजिटिविटी लानी हो, कुछ भी शुभ काम अगर आपको करना है तो आज का दिन महत्वपूर्ण माना जा सकता है। साथ ही साथ सेकंड हाफ के दौरान परिवार के साथ अगर आप समय बिताएंगे तो आपको उन्हीं बातों बातों में कोई एक महत्वपूर्ण आइडिया या कोई ना कोई पॉजिटिव सिचुएशन या कोई इंफॉर्मेशन मिल सकती है। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। मीन राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो अपने आप को आपको आज के दिन और स्थिर रखना है, मन को शांत करना है, अपने दिमाग को, मस्तिष्क को, मन को अपने कंट्रोल में रखकर कोई महत्वपूर्ण निर्णय आप ले सकते हैं जो आपकी सिचुएशन को और महत्वपूर्ण बना के जा सकता है। किसी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं या किसी इंटरव्यू को देने जा रहे हैं या कहीं ट्रैवलिंग आपकी इंडिकेटिव है, प्रॉपर प्रिपरेशन के साथ आगे बढ़ने की ज़रूरत है। ट्रैवलिंग में जो लोग इंटरेस्टेड है, एडवेंचर के लिए जा रहे हैं, या परिवार के साथ ट्रैवल कर रहे हैं, तो आज के दिन आपको थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है। खान पान पे नियंत्रण रखिए और अपना कॉन्फिडेंस लेवल को इंटैक्ट रखिए। इसी के साथ मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।